नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए झारखंड के दिन भर की खबर जानते हैं।
झारखंड में नगर निकाय चुनाव की सुगबुगाहट शुरू। झारखंड में नगर निकाय चुनाव को लेकर सुगबुगाहट शुरू हो गई है। राज्य निर्वाचन आयोग ने कोल्हान के तीनों जिला सहित सभी 24 जिलों के लिए उप निर्वाचन पदाधिकारी अधिसूचित कर दिया है। मानगो नगर निगम, जुगसलाई नगर परिषद और चाकुलिया नगर पंचायत के चुनाव के लिए सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी अभिषेक कुमार को जिला उप निर्वाचन पदाधिकारी अधिसूचित किया गया है। सरायकेला खरसावां जिले के आदित्यपुर नगर निगम, कपाली नगर परिषद और सरायकेला नगर पंचायत के लिए उप निर्वाचन पदाधिकारी प्रियंका सिंह और पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा नगर परिषद व चक्रधरपुर नगर परिषद के लिए जिला उप निर्वाचन पदाधिकारी कृष्ण कन्हैया राजहंस को उप निर्वाचन पदाधिकारी घोषित किया गया है। इस कवायद का एक ही अर्थ यह भी निकल सकता है कि अब मानगो नगर निगम और जुगसलाई नगर परिषद का चुनाव संभव हो सकेगा। रांची मेन रोड के हनुमान मंदिर में असामाजिक तत्वों ने मूर्ति को किया क्षतिग्रस्त। झारखंड की राजधानी रांची के मेन रोड में स्थित हनुमान मंदिर में असामाजिक तत्वों ने मूर्ति को खंडित कर दिया है। मूर्ति खंडित होने के बाद मलाह टोली में रहने वाले लोग एकजुट हो गए हैं और हंगामा करना शुरू कर दिए। घटना की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और उग्र लोगों को समझा बुझाकर शांत किया। लोगों का कहना था कि मूर्ति को खंडित कर शहर में अशांति फैलाने की कोशिश की गई है। किसी हाल में मूर्ति को खंडित करने वाले आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। पुलिस ने लोगों को आश्वासन दिया है कि पूरे इलाके में सीसीटीवी की जांच की जाएगी। सीसीटीवी से असामाजिक तत्वों के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी और उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। किसी हाल में दोषियों को नहीं छोड़ा जाएगा। बसंत सोरेन को राजभवन से राहत मिलने के आसार। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के भाई dumka से झामुमो विधायक बसंत सोरेन को खनन कंपनी में साझेदारी होने के मामले में राहत मिलने की उम्मीद है। सूत्रों के अनुसार बसंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता पर खतरा नहीं है। बसंत सोरेन 2020 में dumka उपचुनाव में निर्वाचित हुए हैं। यह सीट मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने छोड़ी थी। सीएम सोरेन 2019 विधानसभा चुनाव में बरहेट और dumka दो सीटों से लड़े और जीते। बाद में उन्होंने dumka सीट छोड़ दी। इस सीट पर उपचुनाव में बसंत झामुमो के प्रत्याशी के रूप में निर्वाचन होकर विधानसभा पहुंचे। बाद में भाजपा नेताओं ने आरोप लगाया है कि बसंत सोरेन चंद्र स्टोन वर्कर्स में पार्टनर हैं, ग्रैंड माइनिंग कंपनी में भी साझेदार है। दुर्गा पूजा को लेकर झारखंड पुलिस सतर्क। दुर्गा पूजा में सीआरपीएफ और रैपिड एक्शन फोर्स की प्रतिनियुक्ति के लिए पुलिस मुख्यालय ने झारखंड सरकार से आग्रह किया है। पुलिस मुख्यालय ने तर्क दिया है कि हाल के दिनों में सांप्रदायिक तनाव को देखते हुए यह आवश्यक है कि केंद्रीय बल के प्रशिक्षित जवान भी संवेदनशील क्षेत्रों में तैनात किए जा सके। पुलिस मुख्यालय ने झारखंड सरकार को भेजे अपने पत्र में उल्लेख किया है कि राज्य में दुर्गा पूजा के दौरान 3 से 7 अक्टूबर यानी केवल 5 दिनों के लिए केंद्रीय बल की आवश्यकता है। इसमें दो कंपनी रैपिड एक्शन फोर्स, चार कंपनी सीआरपीएफ का पुरुष बल व एक कंपनी महिला बल की प्रतिनियुक्ति के लिए पुलिस मुख्यालय से आग्रह भेजा गया है।
देवघर हवाई अड्डे पर रात में उड़ सकेंगे विमान। Jharkhand उच्च न्यायालय ने जिला प्रशासन एवं राज्य सरकार को देवघर हवाई अड्डे से विमानों की रात्रि उड़ानों में बाधक बन रहे नौ मकान मालिकों को भूमि अधिग्रहण के संबंध में नोटिस देने और हवाई अड्डे पर अन्य आवश्यक सुविधाएँ प्रदान करने को मंगलवार को निर्देश दिए। मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन एवं न्यायमूर्ति एस एन प्रसाद की खंडपीठ में देवघर हवाई अड्डे के संचालन को लेकर दाखिल भारतीय जनता पार्टी के नेता एवं सांसद निशिकांत दुबे की याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने हवाई अड्डे के पास तोड़े जाने वाले नौ भवनों के स्वामियों को प्रतिवादी बनाया और देवघर उपायुक्त को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया कि इन सभी मकान मालिकों को नोटिस जारी किया जाए। मामले में अगली सुनवाई उन्नीस अक्टूबर को होगी। रांची के हनुमान मंदिर में मूर्ति क्षतिग्रस्त मामले पर बाबूलाल व सरजू राय ने सरकार को घेरा। Jharkhand की राजधानी रांची के मेन रोड में स्थित हनुमान मंदिर में मंगलवार की रात असामाजिक तत्वों ने मूर्ति को क्षतिग्रस्त कर दिया। घटना की सूचना मिलते ही मलाह टोली में रहने वाले लोग एकजुट हो गए और हंगामा करने लगे। सूचना पाकर मौके पर पहुँची पुलिस ने उग्र लोगों को समझा बुझाकर शांत कराया। बता दें, इस घटना पर Jharkhand में राजनीति भी जोर पकड़ते नजर आ रही है। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने ट्वीट कर Hemant सरकार पर हमला बोलते हुए तुष्टीकरण वाली कानून व्यवस्था बताया। वहीं पूर्व मंत्री और विधायक सरजू राय ने सरकार से राज्य में पीएफआई पर लगे प्रतिबंध की तरह उपद्रवियों पर भी नकेल कसने की बात कही है। बोकारो में इंडियन रिजर्व बटालियन के जवान ने खुद को मारी गोली। बोकारो में बुधवार को इंडियन रिजर्व बटालियन आठ के 28 वर्षीय प्रशिक्षु जवान सुशील कुमार ने अपनी इंसास राइफल से खुद को गोली मार ली। साहिबगंज जिले के पुरानी साहिबगंज निवासी सुशील को तुरंत इलाज के लिए सहकर्मी बीजीएच लेकर गए, जहां जवान को डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। जवान के सीने में गोली लगी है। जवान सुशील कुमार अपने साथियों के साथ पूजा में विधि व्यवस्था की ड्यूटी करने के लिए रांची जा रहा था। बस पर चढ़ने के पहले ही यह घटना हुई। घटना की सूचना साहिबगंज में रहने वाले जवान के स्वजनों को दे दी गई है। मौत की खबर से स्वजन सदमे में हैं। पंडालों के आसपास स्कूटी पर सवार होकर तैनात रहेंगी शक्ति कमांडो। दुर्गोत्सव के दौरान मंचलों पर लगाम लगाने के लिए शहर के विभिन्न पूजा पंडालों और उसके आसपास 40 शक्ति कमांडो तैनात रहेगी। रांची पुलिस की ओर से शक्ति कमांडो को महिलाओं व युवतियों से छेड़छाड़ व अन्य घटनाएँ रोकने की जिम्मेदारी सौंपी गई। मंगलवार को न्यू पुलिस लाइन में शक्ति कमांडो को 20 स्कूटी सौंपी गई। इसके जरिए शक्ति कमांडो विभिन्न पूजा पंडालों में भ्रमणशील रहेंगी। एक स्कूटी पर दो दो शक्ति कमांडो सवार रहेंगी। सभी को मोबाइल और वायरलेस सेट भी दिया गया, जिसके जरिए वे सिटी कंट्रोल रूम से जुड़े रहेंगी। इस संबंध में ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने बताया है कि शहरी क्षेत्र के अलावा बीआईटी, रातू समेत राजधानी से सटे ग्रामीण इलाकों में भी शक्ति कमांडो सक्रिय रहेंगी।
Jharkhand में बारिश। Jharkhand में अभी भी मानसून सक्रिय है। मौसम विभाग ने कहा है कि इसके अगले एक सप्ताह तक सक्रिय रहने का पूर्वानुमान है। इस कारण राजधानी सहित राज्य के कई हिस्सों में बारिश हो रही है। बुधवार सुबह रांची के कई इलाकों में बारिश हुई। हालांकि इसके बाद मौसम साफ हो गया, लेकिन मौसम विभाग का अनुमान है कि राजधानी रांची समेत कई इलाकों में आने वाले दिनों में बारिश जारी रहेगी। पश्चिम बंगाल के दक्षिणी हिस्सों में दुर्गा पूजा के दौरान भारी वर्षा की संभावना जताई गई। मौसम विभाग ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी के उत्तरी पश्चिमी हिस्से में एक अक्टूबर को चक्रवातीय परिसंचरण बनने का अनुमान है। मौसम विभाग के क्षेत्रीय कार्यालय के निदेशक जी के दास ने कहा है कि उत्सव के चारों दिन बारिश होने की संभावना है और दो अक्टूबर को मूसलाधार बारिश का अनुमान है। धनबाद में परिवहन विभाग 10 लाख का जुर्माना वसूला। धनबाद डीटीओ ने मैथन में वाहन चेकिंग अभियान चलाया, जिसके तहत बिना टैक्स दिए गाड़ी चलाने वालों का चालान काटा गया। कई गाड़ियों को जब्त भी किया गया। धनबाद जिला परिवहन विभाग के डीटीओ राजेश कुमार सिंह के नेतृत्व में मंगलवार की देर रात मैथन ओपी के समीप सघन जांच अभियान चलाया गया। इस अभियान के तहत Jharkhand से बंगाल प्रवेश करने वाली यात्री बस समेत छोटे बड़े लगभग 50 गाड़ियों को पकड़ा गया, जिन पर लगभग 10 लाख रुपए का चालान काटा गया है। लातेहार में नदी से बरामद हुआ पुलिसकर्मी का शव। नेतरहाट जंगल वारफेयर स्कूल में कार्यरत पुलिस जवान अविनाश कुशवाहा का शव नदी से मिला है। साथ में मोटरसाइकिल भी बरामद किया गया। अविनाश कुशवाहा पलामू जिले के लामी पथरा गांव का रहने वाला था। आशंका जताई जा रही है कि जवान नदी की तेज धार में बह गया होगा। मिली जानकारी के अनुसार जंगल वारफेयर स्कूल में चालक के रूप में कार्यरत पुलिसकर्मी अविनाश कुशवाहा छुट्टी पर अपने घर वापस लौट रहे थे। इसी दौरान छिपादोहर थाना क्षेत्र के सतनदी नदी पार करने के दौरान वह मोटरसाइकिल के साथ नदी की तेज धार में बह गए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.